Hello everyone, welcome to the channel Ravi Aditi classes. और आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगी weekly current affairs जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यानी आज की इस वीडियो में मैं फिफ्टीन ऑफ October से लेकर ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ October तक के बीच का जो भी current affairs है उसको डिस्कस करने वाली हूँ। सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिए, इसको लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो बिना देरी करे वीडियो को शुरू करते हैं आज की इस हमारे पहले प्रश्न के साथ में। तो हमारे वीडियो का आज का पहला प्रश्न है, who has been honoured with the 32 Saraswati Samman 2022, यानी कि सरस्वती ऑनर जो है थर्टी सेकेंड नंबर का, ये किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित हुई है Shiv Shankari, option number D. ठीक है, यानी कि थर्टी सेकेंड जो सरस्वती सम्मान है ये मिला है शिव शंकरी को। इमेज में आप देख सकते हैं यही है Shiv Shankari. Uh, Tamil writer Shiv Shankari has been honoured with the Saraswati award for her autobiography Surya Vamsam and it was started in 1991 and this is sponsored by K K Birla Foundation. ठीक है, यानी कि शिव शंकरी को जो अवार्ड मिला है ये उनकी आत्मकथा सूर्य वामसम के लिए मिला है और ये जो अवार्ड है आपका सरस्वती सम्मान, इसकी शुरुआत हुई थी 1991 में और ये प्रायोजित होता है यानी कि स्पॉन्सर्ड होता है के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। एंड द फर्स्ट मैन या first person who receive the Saraswati Samman he was Harivansh Rai Bachchan, तो ये भी ध्यान रखिएगा। Next question is, under which act the Supreme Court refuse to give legal recognition to same sex marriage, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने किस अधिनियम के तहत समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता देने से इनकार कर दिया है? And the right answer is special marriage act, option number A. देखिए, द कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बैठी थी अभी हमारी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने 3 और 2 का वर्डिक्ट दिया है और इसमें जो सेम सेक्स मैरिज है इसको जो है वो मान्यता नहीं दी है, यानी कि supreme, the constitution bench of the Supreme Court give this decision by 3-2 and while giving the verdict on same sex marriage, Chief Justice G, uh, D Y Chandrachud said that the Supreme Court cannot cancel the provision of the Special Marriage Act. And CJI यानी कि Chief Justice of India refuses to recognize same sex marriage while delivering his verdict. ठीक है, यानी कि डी वाई चंद्रचूड़ जी का कहना था कि हम स्पेशल मैरिज एक्ट के प्रावधानों को जो है वो रद्द नहीं कर सकते हैं, इसीलिए उन्होंने जो सेम सेक्स मैरिज है यानी कि समलैंगिक शादी है उसको मान्यता देने से इनकार कर दिया है। फिर आपका प्रश्न है, in which city of Uttar Pradesh a 51 feet high statue of Lord Gautam Buddha will be installed, यानी कि उत्तर प्रदेश के किस शहर में गौतम बुद्ध की 51 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण ये किया गया है? And the right answer is Kaushambi, option number B.
A 51 feet high statue of Lord Buddha will be installed in Kaushambi, Uttar Pradesh. तो ध्यान रखना उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में ही गौतम बुद्ध जी की इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा का स्थापित की जाएगी। फिर है who has been appointed as the new governor of Tripura, यानी कि त्रिपुरा के नए राज्यपाल तो ये कौन बने हैं? तो the right answer is Indrasena Reddy Nallu, option number A. तो यही बने हैं new governor of Tripura, option number A, that is Indra Sena Reddy Nallu. Image में आप देख सकते हैं यही है त्रिपुरा के नए राज्यपाल। देखिए त्रिपुरा की बात आई है तो चीफ जस्टिस है मानिक शाह, कैपिटल है अगरतला। और अपॉइंटमेंट ऑफ गवर्नर की बात करें तो according to the article 155 of the constitution the president of India appoints the governor of a state on the advice of Union Council of Minister. Next question is what name has been given to India's first regional rapid rail, यानी कि भारत की पहली रीजनल रैपिड रेल को क्या नाम दिया है? And the right answer is Namo Bharat, option number D. Next question is what code name has Israel given to the ongoing fight against Hamas, यानी कि इसराइल ने हमास के खिलाफ जारी लड़ाई को क्या कोड नाम दिया है? And the right answer is operation iron sword, option number A. यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इसराइल ने जो हमास के खिलाफ लड़ाई को कोड वर्ड दिया है ये है ऑपरेशन आयरन स्वॉर्ड। वहीं अगर बात करें हमास ने जब इसराइल पे हमला किया था उसका नाम दिया था अल-अक्सा फ्लड, और भारत के द्वारा जो ऑपरेशन चलाया गया इसराइल से भारत को निकालने के लिए तो यह है ऑपरेशन अजय। देखिए Israel has named the ongoing fight against Hamas as operation iron sword. Israel तो कैपिटल है यरूशलेम, प्रधानमंत्री यानी कि प्राइम मिनिस्टर तो ये है Benjamin Netanyahu, and currency that is Israeli new shekel. Next question is which country top the recently released global pension index 2023, यानी कि अभी हाल ही में वैश्विक पेंशन सूचकांक 2023 में कौन सा देश जो है वो टॉप पर है, यानी कि आपको सबसे ऊपर बताना है, तो ये है Netherland, option number B is your correct answer. तो according to the index globally the Netherland is at the top position followed by Iceland and Denmark, while if you talk about Argentina तो it is at the last position. India's rank की बात करें दैट इज 45 एंड इशूअर है इसका मर्सर सी एफ ए इंस्टीट्यूट। ठीक है, यानी कि इस सूचकांक में टॉप पर तो है नीदरलैंड, उसके बाद है आइसलैंड एंड देन, uh, डेनमार्क, और अर्जेंटीना तो ये सबसे नीचे है, और इंडिया की रैंक तो ये है 45। Next question is who has been recently selected for the Satyajit Ray lifetime achievement award, यानी कि Satyajit Ray lifetime achievement award के लिए किसे चुना गया? And the right answer is Michael Douglas, option number C.
Popular Hollywood star Michael Douglas has been selected for the Satyajit Lifetime Achievement Award. Important है, ज़रूर याद रखिएगा। Next question is who has been selected by ICC as the player of the month for September 2023? यानी कि सितंबर 2023 के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ ये किसे चुना गया? And the right answer is Shubman Gill, option number B. यही चुने गए हैं सितंबर मंथ के लिए player of the month. International cricketer Shubman Gill has been chosen as player of the month. And if we talk about ICC, that is International Cricket Council, establishment year 1909, headquarter Dubai, UAE, and chairman that is Greg Barclay. Next question is which state has launched the fourth phase of Mission Shakti Abhiyan, यानी कि किस राज्य ने मिशन शक्ति अभियान के चौथे चरण का शुभारंभ ये किया है? तो the right answer is Uttar Pradesh, option number C. Recently, the fourth phase of Mission Shakti Abhiyan has been launched to empower women and make them self-reliant. देखिए जो इसका उद्देश्य है बेसिकली मिशन शक्ति अभियान का, उसका उद्देश्य यही है कि महिलाओं को सशक्त बनाना है और आत्मनिर्भर बनाने के लिए इस अभियान को शुरू किया गया है। फिर हाल आ, हाल ही में भारत का पहला वेटलैंड शहर कौन बनेगा, यानी कि which will, which will become the India's first wetland city, तो ये है उदयपुर, ऑप्शन नंबर बी। देखिए government of Rajasthan in collaboration with the department of environment and forest Udaipur, also known as city of lake, will be developed as India's first wetland city of India. Next question is Marcha paddy of which state has been awarded by the GI tag. ठीक है, तो आपको बताना है कि किस राज्य का मरचा धान इसको मिला है GI tag, and the right answer is Bihar, option number B. देखिए chilli paddy is grown in West Champaran district of Bihar and Marcha dhan looks like similar to black pepper and due to which it is known as mircha और Marcha dhan. Next question is name the player who has scored most centuries in ICC ODI World Cup, यानी कि आईसीसी ओडीआई वर्ल्ड कप में सर्वाधिक शतक लगाने वाला खिलाड़ी तो ये कौन बना है? तो ये बने हैं Rohit Sharma, option number C. Next question is who is the richest Indian according to Hurun India rich list 2023, यानी कि ह्यूरॉन रिच लिस्ट के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति तो ये है Mukesh Ambani, option number B. Next question is when is national cinema day celebrated every year. देखिए नेशनल सिनेमा डे यानी कि राष्ट्रीय सिनेमा दिवस की बात करें तो ये हर साल हम मनाते हैं बेसिकली 13 अक्टूबर को। ऑप्शन नंबर जो सी है आपका यहाँ पर सही होगा। देखिए national cinema day is celebrated every year on thirteen of October and for the first time national cinema day was celebrated by the Multiplex Association of India in 2022। ठीक है, 13 अक्टूबर को हर साल हम मनाते हैं और पहली बार 2022 में इसको मनाया गया था।
Next question is, in which country the tallest statue of Doctor B R Ambedkar is installed outside the India? यानी कि भारत के बाहर जो हमारे देश के कॉन्स्टिट्यूशन निर्माता हैं यानी कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी की सबसे ऊंची प्रतिमा ये किस देश में स्थापित की जाएगी? तो ये होगी यूएसए में। Option number A is your correct answer. देखिए, it has been named as Statue of Equality and it is establish in the Maryland suburbs of the US capital of Washington, मतलब US capital Washington. Next is, in which country external affair minister S Jaishankar recently unveiled the statue of Rabindranath Tagore? यानी कि विदेश मंत्री है, नाम है जिनका एस जयशंकर, उन्होंने भी किस देश में रविंद्रनाथ टैगोर की प्रतिमा का अनावरण किया है? And the right answer is Vietnam, option number B. External Affair Minister S Jaishankar unveiled Rabindranath Tagore statue in Vietnam. If we talk about Vietnam, it is in South Asian country and capital is Hanoi and currency is dong. ठीक है। Next question is, who has been recently elected as the new Prime Minister of New Zealand? New Zealand के नए प्रधानमंत्री ये कौन बने हैं? तो ये बन गए Christopher Luxon, option number C. देखिए, Chris Hipkins is the Prime Minister of New Zealand right now and who will be replaced by Luxon. तो Christopher Luxon will be the next Prime Minister of New Zealand which is of 42 number. New Zealand की बात करें तो कैपिटल है वेलिंगटन एंड करेंसी है यहाँ की डॉलर। फिर है which state has launched Orunodoi 2.0 and upgraded version of its poverty alleviation scheme? यानी कि किस राज्य ने अपनी गरीबी उन्मूलन योजना जिसका नाम है अरुणोदय उसका 2.0 वर्जन जो है वो लॉन्च किया है? तो ये हुआ है असम के द्वारा, option number B. Orunodoi 2.0 aims to expand the reach of poverty alleviation program, and if we talk about Assam, then capital is Dispur, Chief Minister is Himanta Biswa Sarma and Governor is Gulab Chandra Kataria. Next question is, which country's team former captain named Alastair Cook announced his retirement from the cricket? यानी कि किस देश की टीम के पूर्व कप्तान एलिस्टर कुक ने क्रिकेट से संन्यास लेने का ऐलान किया है? And the right answer is England, option number C. Next question is, who recently inaugurated the first medical college of Nagaland? यानी कि नागालैंड के पहले मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन ये किसने किया है? And the right answer is Mansukh Mandaviya, option number A. देखिए, यूनियन हेल्थ मिनिस्टर हैं मनसुख मंडाविया, उन्होंने ही नागालैंड के पहले मेडिकल कॉलेज को इनॉग्रेट किया है। नागालैंड की बात करें तो कैपिटल है Kohima, chief minister Neiphiu Rio and governor is La Ganesan. Next question is, which state's cashew has been granted as GI tag? यानी कि किस राज्य के काजू के लिए जीआई टैग प्रदान किया गया? And the right answer is Goa, option number A.
देखिए, cashew from Goa, known for its long and cherished heritage, has been awarded by the geographical indication tag, in short we call it GI tag. तो ये कहाँ पर है कैश्यू? तो ये है गोवा में। Next question is who has been honoured as the ambassador of Laureus, यानी कि लॉरियस के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ये नियुक्त हुए हैं Neeraj Chopra, option number A. If you talk about Neeraj Chopra, then he uh, is an javelin thrower and India's Neeraj Chopra has been nominated for Male World Athlete of the Year for 2023 by the World Athletic Body and Neeraj Chopra has been made the ambassador of Laureus brand. तो ये मैं आपके साथ डिस्कस कर चुकी हूँ। फिर है हाल ही में वरिष्ठ पत्रकार का अड़सठ वर्ष की आयु में निधन हो गया है, उनका नाम क्या था? यानी कि recently the senior journalist passes away at the age of 68, what was his name? And the right answer is Sachidanand Murthy, option number A. फिर है which state government has recently launch project Nilgiri Tahr, यानी कि किस राज्य सरकार ने प्रोजेक्ट नीलगिरी तहर लॉन्च किया है? And the right answer is Tamil Nadu, option number A. The main objective of this project is to develop better understanding among the people of the population, distribution and ecology of the endangered Nilgiri Tahr species. If we talk about, uh, Tamil Nadu, capital is Chennai, Chief Minister is M K Stalin and the Governor is R N Ravi. Next question is, which sport has been included by the International Olympic Committee in 2028 Los Angeles Olympic, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने किस खेल को 2028 के लॉस एंजलिस ओलंपिक में शाम-, शामिल किया है? तो ध्यान रखेंगे 2028 में जो ओलंपिक होंगे वो होंगे लॉस एंजलिस में और इसमें शामिल किया है स्क्वैश को, बेसबॉल को, क्रिकेट को। तो ऑप्शन यहाँ पर तीनों ही सही हैं, लेकिन इसके अलावा भी कुछ और गेम्स जो हैं वो शामिल हुए हैं, जो कि हैं आपके, अ, बेसबॉल हो गया है, सॉफ्टबॉल, फ्लैग फुटबॉल, स्क्वैश और लैक्रोस। ठीक है, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे जो कि 2028 के ओलंपिक में शामिल हुए हैं। If we talk about International Olympic Committee, establishment year 1894, headquarter is in Lausanne, Switzerland and the chairman is Thomas Bach. Next question is which film won the best Hindi film award at the 69th National Film Award, यानी कि उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किस फिल्म में सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड जीता है? And the right answer is Sardar Udham, option number D. Next question is who has recently become the new president of Ecuador, यानी कि इक्वाडोर के नए राष्ट्रपति तो ये कौन बने हैं? तो इक्वाडोर के नए राष्ट्रपति ये बने हैं डेनियल नोबोआ, ऑप्शन नंबर जो ए है आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। क्रिस्टोफर लक्सन के अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, ये तो ये बने थे न्यूजीलैंड के अभी हाल ही में प्रधानमंत्री। नेतन्याहू को आप जानते हैं इसराइल के हैं और जो बाइडन तो ये अमेरिका से हैं।
ठीक है, तो इक्वाडोर के नए राष्ट्रपति तो ये बने हैं Daniel Noboa, option number A. Ecuador की बात करें तो कैपिटल है क्यूटो, करेंसी है US dollar. Next question is who has won the world junior rapid chess championship 2023 title, यानी कि विश्व जूनियर रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2030 का खिताब ये किसने जीता है? तो right answer is Raunak Sadhwani, option number A. Raunak Sadhwani of Maharashtra has won the title of FIDE World Junior Rapid Chess Championship 2023 which is held in Italy. ठीक है, तो देखिए आपको ध्यान रखना है रौनक साधवानी तो ये संबंधित थे चेस से, कहाँ से बिलोंग थे? तो ये थे महाराष्ट्र से। इटली में आयोजित हो रही थी विश्व फीडे विश्व जूनियर रैपिड शतरंज चैंपियनशिप और इसी का खिताब इन्होंने अपने नाम किया है। नाम है Raunak Radhwa, Sadhwani. Next question is in which state Bathukamma festival has been celebrated recently, यानी कि हाल ही में किस राज्य में बतुकम्मा फेस्टिवल ये मनाया गया है? तो ये मनाया गया अभी रिसेंटली ही, कहाँ पर? ये मनाया गया है आपका तेलंगाना में, ऑप्शन नंबर बी। बेसिकली ये फूलों का त्यौहार होता है, आप देख सकते हैं ऐसे, और यहाँ की जो फीमेल्स होती हैं यानी कि महिला होती है उनके द्वारा ये मनाया जाता है। ठीक है, तो Bathukamma festival is a regional festival celebrated by women in the state of Telangana. ठीक है, तो ये जो है बेसिकली महिलाओं के द्वारा मनाया जाने वाला एक क्षेत्रीय पर्व है। बतुकम्मा की बात करें तो festival of flower, capital is Hyderabad, chief minister is K Chandrashekar Rao and governor is Tamilisai Soundararajan. Next question is Lok Sabha Speaker Om Birla will hand over P20 presidency to the parliament of which country? Uh, तो ये है बेसिकली लोकसभा स्पीकर जो है ओम बिरला, उन्होंने अभी पी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी ये सौंप दी है ब्राज़ील को, जो अगले साल मतलब जो नेक्स्ट जो जी ट्वेंटी वन की मीटिंग है उसको होस्ट करने वाला है। ठीक है, फिर है हु है who was recently honoured with Dada Saheb Phalke award for the year of 2021, यानी कि दादा साहेब फाल्के अवार्ड जो है ये 2023 में मिले हैं, लेकिन अवार्ड ये है 2021 का। ये कौन सम्मानित हुए हैं? तो ये सम्मानित हुए हैं Waheeda Rehman, option number D. Image में आप देख सकते हो यही ऑनर्ड हुई हैं दादा साहेब फाल्के अवार्ड से। इमेज में आप देख सकते हैं ये है Waheeda Rehman. If we talk about Dada Saheb Phalke Award, then Dada Saheb Phalke Award is the most prestigious honor in the cinema world in India. यानी कि भारत में सिनेमा जगत की बात करें तो सबसे ज़्यादा ये प्रतिष्ठित यानी कि प्रेस्टिजियस ऑनर है। And he is called, he is also called father of Indian cinema. Dada Saheb Phalke के ऊपर ये uh, देते हैं और इन्हें हम कहते हैं क्या, father of Indian cinema. And this award was named after Dhundiraj Govind Phalke and Phalke directed India's first feature film जिसका नाम था Raja Harishchandra. Next question is whom did the president give the best actor award at the sixty ninth national film award ceremony, यानी कि जो अभी राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह चल रहा है, मतलब दिए गए हैं अवार्ड, तो उसमें बेस्ट अभिनेता यानी कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड ये किसे मिला है? <clears throat> तो ये मिला है अल्लू अर्जुन को।
ऑप्शन नंबर जो सी है आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। और इनकी मूवी है पुष्पा द राइज, उसके लिए इन्हें मिला है बेस्ट एक्टर का award. Next question is which film won the best feature film award at sixty ninth national film award ceremony, यानी कि जो उनहत्तरवीं राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह हुआ है उसमें सबसे अच्छी फीचर फिल्म का अवार्ड किसने जीता? तो ये जीता है रॉकेटरी द नम्बी इफेक्ट ने, option number A. <clears throat> Next question is who has been honoured with president scholar recently. तो देखिए प्रेसिडेंट स्कॉलर से सम्मानित अभी जो रिसेंटली हुए हैं तो वो हुए नागा रेजिमेंट की तीसरी बटालियन। तो ऑप्शन नंबर जो सी है आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि जो नागा रेजिमेंट की तीसरी बटालियन है उसे सम्मानित किया गया है प्रेसिडेंट स्कॉलर से। तो आर्मी चीफ जनरल जिनका नाम है Manoj Pande awarded the prestigious President Scholar to the third battalion of the Naga Regiment during a spectacular color presidential, uh, present, presentation <clears throat> parade held at the Kumaon Regiment Center in Ranikhet, जो कि कहाँ पर है? उत्तराखंड में है। फिर एक, uh, which state has unveiled the mascot Juhi for the Asian Women's Hockey Championship 2022? देखिए किस राज्य ने एशियाई महिला हॉकी चैंपियनशिप 2022 के लिए शुभंकर जूही का अनावरण किया है? And the right answer is Jharkhand, option number B. देखिए यहाँ पे भी कंफ्यूज नहीं होना है, खेल है 22 के लेकिन खेले जा रहे हैं 23 में, तो ईयर्स को लेके प्लीज़ आप कंफ्यूज नहीं होना। तो देखिए ये जो जूही का अनावरण हुआ है ये हुआ है झारखंड से। देखिए एशियाई महिला हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन ये झारखंड की राजधानी रांची में हो रहा है, तो ये ऑर्गेनाइज है रांची में, the capital of Jharkhand in the year of 2023। And the mascot has been named as Juhi. And if you talk about Jharkhand then the capital is Ranchi, Chief Minister Hemant Soren and Governor is C P Radhakrishnan. Next question is who received the best actress award at the 69th National Film Award ceremony, यानी कि जो उनहत्तरवीं राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह हुआ है उसमें सबसे बेस्ट अभिनेत्री यानी कि बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड ये किसने जीता है? तो ये जीता है आलिया भट्ट ने और कृति शैनन ने। आलिया भट्ट की मूवी है गंगूबाई के लिए इन्हें मिला है और कृति की जो मूवी है वो है मिमी, उसके लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे, both A and B. Who has been recently appointed as the executive director of Indian Bank, यानी कि इंडियन बैंक का कार्यकारी निदेशक ये किसे नियुक्त किया गया है? And the right answer is Shiv Bajrang, option number C. If we talk about Indian Bank, then establishment year is 1907, headquarter is in Chennai. And एक फैक्ट आप याद रख सकते हैं कि Allahabad, uh, Allahabad Bank was merged into Indian Bank in April 2020. Next question is, uh, where was the 2+2 talk organized between India and Britain recently? तो भारत और ब्रिटेन के बीच में जो 2+2 वार्ता का आयोजन हुआ है ये हुआ है दिल्ली में। ऑप्शन नंबर ए आप यहाँ पर याद रखेंगे।
देखिए, India UK two plus two foreign and defence dialogue was held in New Delhi and both side discuss on possibilities of promoting cooperation especially in the areas of trade and investment, civil, defense, aviation, health, energy, culture and strengthening people to people ties. Uh, if we talk about what is 2 plus 2 dialogue, then the 2 plus 2 dialogue is a mechanism to discuss and review all aspects of the India and UK comprehensive strategic partnership. Next question is, who has been appointed as India's present, uh, permanent representative to the UN, यानी कि जो संयुक्त राष्ट्र है उसमें भारत का स्थायी प्रतिनिधि ये किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त हुए हैं Arindam Bagchi, option number A. Uh, if we talk about Arindam Bagchi, then देखिए, uh, he is has been appointed as India's permanent representative to the UN, and UN is an international organi- organization which was formed in the year of 1945. Headquarters is in New York and the number of member state is 193. Next question is, recently the World Animal Health Organization has declared India free from which? देखिए, विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन ने भारत को भी हाल ही में मुक्त घोषित किया है बर्ड फ्लू से। तो ऑप्शन नंबर जो ए है आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। देखिए, the World Organization for Animal Health has recently declared India free from bird flu, avian influenza. And if you talk about W O A H यानी कि World Organization for Animal Health, तो establishment year is 1924, headquarter is in Paris, France. Next question is, when is International Poverty Alleviation Day celebrated every year? यानी कि अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस ये हर साल कब मनाते हैं? तो ये मनाते हैं 17 अक्टूबर को, ऑप्शन नंबर बी। देखिए, International Day for the Eradication of Poverty celebrated every year on seventeenth of October and the objective is to raise awareness about poverty and the need of for poverty alleviation around the world, especially in developing countries. Theme की बात करें तो यह है decent work and social protection, putting dignity in practice for all. ठीक है, तो उद्देश्य ध्यान रखना, दुनिया भर में जो विशेष रूप से विकासशील देशों में गरीबी और गरीबी उन्मूलन की आवश्यकता के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देना। Next is, which is the first women police station in the country to get ISO certification? तो आईएसओ प्रमाण पत्र पाने वाला देश का पहला महिला पुलिस स्टेशन तो ये बन गया है भोपाल में, option number B. ISO certificate awarded to the Mahila police station located in Bhopal, Madhya Pradesh, and it has become the first women police station in the country to get this certificate. If we talk about ISO, full form is International Organization for Standardization, establishment हुई थी 1947 में एंड मुख्यालय तो ये था इसका जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। Next question is, who has been appointed as the new governor of Odisha? तो उड़ीसा के नए राज्यपाल ये बने हैं Raghubar Das, option number A.
देखिए, President Draupadi Murmu appointed former Jharkhand chief minister Raghubar Das as the new governor of Odisha and he will replace the Ganeshi Lal. Odisha की बात करें तो सीएम है नवीन कुमार, कैपिटल है भुवनेश्वर, तो ज़रूर याद रखिएगा। Next is in which state the festival of Kati Bihu has been celebrated recently. देखिए काटी बिहू पर्व जो है वो रिसेंटली मनाया गया है असम में, तो बिहू का जहाँ पर भी नाम आए तो ध्यान में एकदम आता है असम, तो ऑप्शन नंबर बी आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। Bihu is a group of three important Assamese festival in the Indian state of Assam and Rangoli और Bohag Bihu is celebrated in April. ठीक है, तो रंगो रोंगाली और बोहाग आपको ध्यान रखना है अप्रैल में मनाते हैं। कोंगाली और काटी बिहू तो ये मनाते हैं अक्टूबर में, और भोगाली और माघ तो ये मनाते हैं हर बार जनवरी में। कैपिटल इसकी दिसपुर है, chief minister Himanta Biswa Sarma and governor तो ये है Gulab Chand Kataria. Next question is where was the fifth edition of the India STEM summit 2023 is held, यानी कि भारत में स्टेम शिखर सम्मेलन 2023 का पांचवा संस्करण ये किस स्थान पर आयोजित किया गया है? तो ये आयोजित हुआ है नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए भारत जो है वो स्टेम सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है। स्टेम की बात करें तो इसका मतलब है साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथ, और ये जो स्टेम है इस सम्मेलन का पांचवा संस्करण था। Next question is who has recently launched online education app Jai Guruji app for schools childrens. तो देखिए अभी हाल ही में जो है जय गुरुजी ऐप जो है वो लॉन्च किया है झारखंड के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। देखिए chief minister Hemant Soren launch Jai Guruji mobile app for online education in programme organised in Ranchi. Next question is in which city was the one forty first session of the International Olympic Committee held in October 2023? यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के एक सौ इकतालीसवें सत्र का आयोजन अक्टूबर 2023 में ये किस शहर में हुआ है? तो ये हो रहा है मुंबई में, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, और अगर हम बात करें आईओसी की यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, तो चेयरमैन है थॉमस बाक, हेडक्वार्टर है आपका लुसेन स्विट्जरलैंड में, और फाउंड ये हुए थे 23 जून 1894 में। Next question is who has become the fastest batsman to score 26,000 run in international cricket, यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज 26,000 रन बनाने वाले बल्लेबाज तो ये कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं Virat Kohli, option number B. Next, recently India has set a target of sending astronaut to the moon by which year, यानी कि भारत ने किस वर्ष तक चंद्रमा पर अंतरिक्ष यात्री भेजने का लक्ष्य रखा है? And the right answer is 2040 यानी कि 2040, ऑप्शन नंबर बी। ध्यान रखना कि भारत ने 2040 तक चंद्रमा पर एक अंतरिक्ष यात्री भेजने का लक्ष्य रखा है और एक स्पेस स्टेशन भी यहाँ पर स्थापित होगा 2035 तक। इसरो की बात करें तो फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, स्थापना हुई थी 1969 में, मुख्यालय है बेंगलोर में और अध्यक्ष इसके एस सोमनाथ।
Next is Jhulaghat suspension bridge between India and which country has become fully operational. तो देखिए अभी हाल ही में झूलाघाट सस्पेंशन ब्रिज जो है वो पूरी तरीके से चालू हुआ है कहाँ पर? नेपाल में, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए झूलाघाट ट्रांजिस्ट इज जो है वो बैतूल जिले में झूलाघाट परागमन पूरी तरीके से चालू हो गया है। तो वो कनेक्ट करता है नेपाल और इंडिया को, जो कि अभी फुल्ली ऑपरेशनल है। नेपाल की बात करें, कैपिटल है काठमांडू, करेंसी है रूपी, प्राइम मिनिस्टर पुष्प कमल प्रचंडा और यहाँ के प्रेसिडेंट तो ये है Ramchandra Paudel. Next question, on which theme will national Ayurveda theme day be organise? तो जो राष्ट्रीय आयुर्वेदा दिवस है ये मनाया गया है किस थीम पर? तो इसकी थीम होगी Ayurveda for one health, option number A. देखिए national Ayurveda day is celebrated on tenth of November this year and this year national Ayurveda day will be celebrated on the theme of Ayurveda for one health. The Minister of Ayush has announced that National Ayurveda Day in the year 2023 will be celebrated in more than 100 countries. Next question is when is World Food Day celebrated every year? तो ये सेलिब्रेट किया है 16 अक्टूबर को, ऑप्शन नंबर ए। देखिए World Food Day celebrated on sixteen of October and the main objective is to advance food security around the world and the theme is water is life, water is food, leave no one behind. Next question is when international disaster risk reduction day celebrated? अंतर्राष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण ये किस दिवस मनाया गया है? तो ये मनाया गया है तेरह अक्टूबर को, option number C. International Day for Disaster Risk Reduction is observed on thirteenth of October and the theme is fighting inequality for a resilient future. Objective is to promote a global culture of risk awareness and disaster reduction. Next question is recently launched Apna Chandrayaan web portal is released to, uh, तो ये हाल ही में जो अपना चंद्रयान वेब पोर्टल है इसका संबंध है एनसीईआरटी से, यानी कि related to NCERT, option number A. देखिए Apna Chandrayaan web portal has been launched by the Union Minister of Education and Skill Development and Entrepreneurship Shri Dharmendra Pradhan. NCERT के द्वारा से ये रिलेटेड है। फुल फॉर्म है इसकी National Council of Educational Research and Training and establishment year is 1961। Next question is who has recently successfully tested Ababeel missile, यानी कि अबाबिल मिसाइल का सफल परीक्षण ये किसके द्वारा किया गया है? तो ये किया है पाकिस्तान के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। देखिए Ababeel is a medium range ballistic missile of Pakistan and Ababeel is a surface to surface missile and its strike range is twenty, twenty two hundred kilometre.
Next is which will be made the first solar city of Uttar Pradesh, यानी कि उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर ये किससे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है अयोध्या को। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही होगा। देखिए, responsibility of making Ayodhya the first solar city of the state has been entrusted to the NTPC and the World Heritage Site Sanchi located in the Raisen district of Madhya Pradesh become the India first solar city. तो इंडिया की पहली सोलर सिटी सांची, ये भी ध्यान रखेंगे, और यूपी की पहली है अयोध्या, ये भी ध्यान रखेंगे। Next is India's first tilapia parvovirus जो है has been detected in which state? तो ये डिटेक्ट हुआ है बेसिकली तमिलनाडु में, option number B. Recently, for the first time in India, this virus has been found in the ponds of Ranipet district of Tamil Nadu, and this virus has been found in the freshwater fish species tilapia. And this virus was first discovered in China in the year of 2019, and in the year of 2021 this virus was found in Thailand, and India is the third country to get this virus. Next question is by when ISRO aim to establish an indigenous station in space, यानी कि इसरो ने कब तक अंतरिक्ष अंतरिक्ष में बेसिकली एक स्वदेशी स्टेशन स्थापित करने का लक्ष्य रखा है? तो ये रखा है 2035 तक, ऑप्शन नंबर बी। देखिए, ISRO aims to send the first Indian to the moon by 2040 and set up an Indian space station by 2035, and India will send human mission Gaganyaan to space in 2025। ISRO की बात आई है तो स्टैब्लिशमेंट है 1969, हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में, और चेयरमैन तो ये है एस सोमनाथ। तो ये मैंने डिस्कस किया आपके साथ पूरे 60 question related to the weekly current affair. Hopefully video आपको सही पसंद आया होगा। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी सिलेक्टेड प्रश्न मैंने यहाँ पे रखे हैं, ठीक है। इसके अलावा आपका कोई भी फीडबैक रहता है तो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। हमारी PDF भी आपके लिए अवेलेबल है हमारी वेबसाइट पर, जिनको आप परचेज़ कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में उनका मिल जाएगा। और जो भी आपके डाउट्स, फीडबैक, कमेंट जो भी आप रहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और अब मैं आपसे प्रश्न पूछूंगी, इनके आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो पहला आपके लिए प्रश्न है, what code name has Israel given to the ongoing fight against Hamas? इसका जो भी आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। And the next question is who has been honoured with the 32 Saraswati Samman 2022, और इसका जो भी आंसर है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। और इसके अलावा दो PDF मैं आपके साथ डिस्कस कर चुकी हूँ, जो कि आपकी polity and current affair, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप इन्हें परचेज़ कर सकते हैं, क्योंकि सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट ये PDF है। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you so much, have a good day, bye bye.